जय श्री राम। धर्म करे भाग्य बढ़े, कहता है जन्म कुंडली का नौवां घर। जन्म कुंडली के नवम भाव से, नौवें घर से मुख्यतः भाग्य का विचार किया जाता है और व्यक्ति की जन्म कुंडली में उसका जीवन शुरू होने के बाद सबसे महत्वपूर्ण स्थान यदि कोई है तो वो नवम भाव को माना गया है, क्योंकि मनुष्य जन्म प्राप्त करने के बाद इस जीवन में भोगे जाने वाले सभी दुख और सुखों की सूचना ये भाग्य का भाव ही देता है। नवम भाव के स्वामी को ज्योतिष की शब्दावली में नवमेश या भाग्येश कहा जाता है और भाग्येश की शुभ और बलवान स्थिति व्यक्ति के भाग्य को मजबूत करती है। और यदि कोई पाप ग्रह नीच राशि में स्थित या शत्रु राशि में स्थित ग्रह या अस्त होकर भाग्य भाव में बैठे तो व्यक्ति के यश, धन और धर्म की हानि होती है। नवम भाव से कुछ विद्वान व्यक्ति के पिता के बारे में भविष्यवाणी करते हैं। वहीं कुछ विद्वानों के अनुसार माता का भाव चतुर्थ होने के कारण उससे सप्तम यानी दसम भाव को पिता का भाव मानते हैं। वैदिक ज्योतिष की माने तो नवम भाव को गुरु के साथ साथ पिता का भाव भी कई लोग मानते हैं। अष्टम भाव विदेश यात्रा का है तो और नवम भाव अपने ही देश में लंबी यात्रा का है। नवम भाव के स्वामी की दशा अंतरदशाओं में यात्राओं के योग बनते हैं। नवम भाव की ज्योतिषीय गणना से स्पष्ट है कि प्रभु कृपा के पात्र धार्मिक व्यक्ति ही हुआ करते हैं। इस भाव का स्वामी बलवान होकर, शुभ ग्रह से युक्त होकर या शुभ ग्रह से दृष्ट होकर जिस शुभ भाव में स्थित हो जाता है, मनुष्य को अचानक देव योगों से, प्रभु कृपा से उस घर द्वारा प्रदर्शित वस्तु की प्राप्ति हो जाती है। जैसे नवम भाव का स्वामी बलवान होकर दशम यानी कर्म भाव में बैठ जाए तो जीवन में उच्च पद, प्रतिष्ठा और सम्मान मिलता है। कुंडली के नवम घर को भाग्य का स्थान कहा जाता है और इस घर में जो ग्रह बैठा होता है या जो ग्रह इस घर को देखता है उसके अनुरूप व्यक्ति को भाग्य का सहयोग प्राप्त होता है। इस घर का स्वामी जिस घर में बैठता है उससे भी भाग्य प्रभावित होता है। ज्योतिष शास्त्र की अगर माने तो भाग्य स्थान में सूर्य होने पर व्यक्ति स्वाभिमानी, महत्वाकांक्षी तो होता ही होता है। और दूसरी चीज, 22वें वर्ष के बाद इनका भाग्योदय होता है। ऐसा व्यक्ति राजनीति, सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता है और आर्थिक स्थिति अच्छी होती है। वाहन सुख भी ऐसे व्यक्ति को प्राप्त होता है। चंद्रमा जिनकी कुंडली में नवे घर में होता है उनका भाग्योदय 16वें वर्ष के बाद ही हो जाता है। ऐसे व्यक्ति दयालु होते हैं, धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, जल से जुड़े क्षेत्र से इन्हें लाभ होता है। ऐसा व्यक्ति जन्म स्थान से दूर जाकर तरक्की करता है। मंगल का नवम घर में होना बताया गया है कि व्यक्ति को भूमि से संबंधित कार्यों में लाभ होगा और अपने जन्म स्थान पर भी अपनी अच्छी कामयाबी मिल जाएगी।
ऐसे व्यक्ति कई बार धन लाभ के लिए गलत तरीका भी अपना लेते हैं। बुध का नवम भाव में होना दर्शाता है कि व्यक्ति का भाग्योदय बत्तीसवें वर्ष की आयु के बाद होगा। ऐसे लोग कल्पनाशील और अच्छे लेखक होते हैं। ज्योतिषीय गणिया, पर्यटन, जो ज्योतिष का कार्य है, पर्यटन का कार्य है, इन्हीं क्षेत्रों से इन्हें लाभ मिलता है। ऐसे लोग काफी बुद्धिमान होते हैं, प्रसिद्धि प्राप्त करते हैं। गुरु यदि नवम भाव में हो तो ये बहुत अच्छा माना जाता है। गुरु का इस स्थान में होना उत्तम माना गया है। ऐसे व्यक्ति का भाग्योदय चौबीसवें वर्ष के बाद होता है और इन्हें भाग्य का साथ हमेशा मिलता रहता है। धन संपत्ति के साथ साथ इन्हें मान सम्मान भी प्राप्त होता है। गुरु की तरह शुक्र का भी नवम स्थान में होना अत्यंत शुभ माना गया है। ऐसे व्यक्ति का भाग्योदय पच्चीसवें वर्ष के बाद होता है। ऐसे व्यक्ति की रुचि साहित्य में हो सकती है, कला में हो सकती है। धन प्राप्ति का एक माध्यम कला या साहित्य भी हो सकता है। इनके पास धन संपत्ति भरपूर होती है। भाग्य स्थान में शनि का होना दर्शाता है कि व्यक्ति की तरक्की धीमी गति से होगी। ऐसे व्यक्ति के जीवन का उत्तरार्ध पूर्वार्ध से अधिक सुखमय और खुशहाल होता है। इनका भाग्योदय छत्तीसवें वर्ष या उसके बाद होता है। ऐसे व्यक्ति नियम कानून, प्राचीन मान्यताओं से जुड़े रहते हैं और राहु केतु का इस स्थान में होना बताता है कि व्यक्ति का भाग्योदय बयालीस वर्ष या उसके बाद होगा। बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को। प्रभु श्री राम खूब कृपा करें। जय श्री राम।